जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों।
बागा होता क्या है, कहां से मिलता है बागा, क्या क्या कर सकता है बागा, दोस्तों बताएंगे आपको सब कुछ इस वीडियो में, लेकिन शर्त है कि इसे पूरा सुनना। अगर दिल से सुनोगे और पूरा सुनोगे तो आपको समझ आएगा कि बागा क्या है, क्यों है इतना महत्वपूर्ण कि हर श्याम प्रेमी बागा को पाना चाहता है। बागा बहुत ही किस्मत से मिलता है और अगर आपकी किस्मत में बागा का मिलना है तो किसी ना किसी बहाने आपको बागा मिल जाएगा। और बागा मिल गया तो आप समझो कि बाबा श्याम खुद चलकर आपके घर आपके साथ आए हैं। दोस्तों, जिनको बाबा के बागा के बारे में पता है वो कमेंट में जरूर लिखना जय श्री श्याम। और जिनको बागा के बारे में नहीं पता है वो कमेंट में एक बार लिख दो हारे के सहारे की जय हो। और दोस्तों, यहाँ आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही वीडियो पसंद आई दोस्तों तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, क्या आप जानते हो बागा में कितनी ताकत है? नहीं जानते हो तो मैं बता दूं, बागा में इतनी ताकत होती है कि ये मरे हुए इंसान को भी जिंदा कर सकता है। जिसके बच्चे नहीं होते हैं उनके बच्चे हो जाते हैं। इतनी ताकत है इस बागा में। जो हर जगह से हार चुका है उसे बागा मिल जाए तो उसकी हर जगह जीत निश्चित है। ये सब मेरे खाटू श्याम वाले का ही चमत्कार है। यूं ही नहीं इन्हें हारे का सहारा कहा जाता है। इतनी शक्ति होती है बागा में। अब आप सोच रहे होंगे इतनी शक्ति होती है बागा में, लेकिन ये बागा होता कहाँ है, कहाँ से मिलता है? ये बाबा का अंतः वस्त्र है जो पूरी साल श्याम बाबा के चारों ओर लिपटा रहता है और इसमें वो सारी शक्तियां समर्पित हो जाती हैं कि ऐसा लगता है साक्षात बाबा आपके साथ हैं, जो सिर्फ साल में एक बार बदला जाता है, केवल basant panchmi के दिन ये बागा बदला जाता है और नया बागा बाबा को पहनाया जाता है और पुराना बागा सभी भक्तों में बांटा जाता है। दोस्तों, बागा सवा मीटर पीले रंग का वस्त्र होता है जो बाबा को पहनाया जाता है। बागा को बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा जाता है क्योंकि बागा केवल सवा मीटर पीले रंग का कपड़ा होता है, लेकिन बागा पाने वालों की संख्या लाखों में होती है। यही किस्मत है कि उस सवा मीटर कपड़े में से बहुत ही किस्मत वालों को ये बागा मिलता है, वो भी जब बाबा की मर्जी होती है तभी आपको बागा मिलता है। आप चाहे सुबह से शाम तक लाइन में लगे रहें, और चाहे तो आप पल भर के लिए जाएंगे। अगर आपकी किस्मत में बागा लिखा है तो आपको जरूर मिलेगा, अगर नहीं तो आप पूरा दिन निकाल दोगे, आपको बागा नहीं मिलेगा। बागा मिलता कैसे है, सबसे बड़ा सवाल है। बागा उसी को मिलता है जो दिल से चाहता है, जिसको बाबा पर विश्वास है उसी को बागा मिलता है। बाबा का बागा आपके सारे रुके हुए काम पूरे करता है। जो भी समस्या है आपकी, बड़े से बड़ा रुका हुआ काम सभी बाबा पूरे करते हैं। दोस्तों, एक और जरूरी बात है कि बाबा का बागा हमें मिलेगा कहाँ से, और बाबा का बागा किसी भी खाटू श्याम मंदिर से आपको मिल जाएगा। ध्यान रखो, किसी भी खाटू श्याम मंदिर से मिलता है बाबा का बागा। ये बागा ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको केवल और केवल खाटू श्याम मंदिर में ही मिले या चुलकाना धाम में मिले, नहीं, आप किसी भी श्याम बाबा के मंदिर में जाकर पुजारी जी से बोलो कि पुजारी जी हमें बागा चाहिए। अगर वहां पर बागा होगा और आपकी किस्मत में होगा तो आपको जरूर मिलेगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको जल्द से जल्द पहुंचना है, क्योंकि बाबा के बागा के लिए लाखों की संख्या में लोग प्रतीक्षा करते हैं। पूरी विधि विधान से इस वस्त्र को उतारकर दोबारा नया वस्त्र पहनाया जाता है, तो पुराना वस्त्र भक्तों में बांट दिया जाता है। और अगर आपकी किस्मत में है तो वो आपको समय से मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता है तो उदास होने की जरूरत नहीं है कि बाबा अभी आपकी और परीक्षा लेना चाहते हैं और आपको अपने करीब लाना चाहते हैं। दोस्तों, अगर आपको बाबा का बागा मिल जाता है उसके बाद आपको करना क्या है? दोस्तों, आपको बाबा का बागा मिल गया है, ये आपकी किस्मत है और बाबा का आशीर्वाद है। अब आपको करना क्या है, घर जाकर बागा को अपने घर के मंदिर में रख दो। उसके बाद साफ पानी से बागा को छींटे लगा दो। ध्यान रखें, गंगा जल आपको इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि बाबा की पूजा में गंगा जल का इस्तेमाल नहीं होता है। आपको स्वच्छ पानी लेना है, उसी से बाबा श्याम के बागा को छींटे लगाने हैं। उसके बाद आपको श्याम बाबा और हनुमान जी के सामने घी का दीपक जलाना है। अगर आपके पास बाबा का स्वरूप नहीं है, बाबा का शीश नहीं है, उनका नाम को इमेजिन कर सकते हैं, मतलब कि आप समझ सकते हैं कि बाबा आपके सामने बैठे हैं और हनुमान जी की मूर्ति के आगे आपको एक दीपक जलाना है और एक दीपक श्याम बाबा के नाम का जलाना है।
उसके बाद उस दीपक के सामने और हनुमान जी के सामने आपको एक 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 फूल चढ़ाना है। उसके बाद घर में कोई मिठाई हो तो वो रख दो, नहीं तो चीनी भी आप ले सकते हो या कोई फल ले सकते हो, आप कुछ भी ले सकते हो। ऐसा करने के बाद बाबा की चालीसा, स्तुति, आरती, हनुमान चालीसा, हनुमान जी की आरती करने के बाद हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि हे श्याम बाबा, आप बागा के रूप में मेरे घर आए हो, आपका स्वागत है, हमारे साथ यहाँ वास करो और जो भी आपकी परेशानियां हैं उनको बाबा के सामने बोल दो और उन पर विश्वास रखो। उसके बाद बागा को आप जहां रखना चाहो रख सकते हो। पूजा घर में रखना चाहते हो वहां रख दो, लॉकर में रखना चाहते हो वहां रख दो, ऑफिस में रखना चाहते हो ऑफिस में रख दो, पर्स में रखना चाहते हो पर्स में रख लो, या आप उसे अपने शरीर पर धारण करना चाहते हो जैसे लॉकेट वगैरह में आप चाहो तो वैसे भी रख सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि बाबा का बागा आप शरीर पर धारण ना करें, क्योंकि बागा में बाबा की शक्तियां होती हैं, बाबा का वास होता है। इसीलिए कोशिश करें कि बागा को शुद्ध जगह पर ही रखें। उसके बाद आप जब भी घर से काम के लिए निकले तो बाघा के पैर छूकर भगवान का आशीर्वाद लेकर निकले और बाबा से बोल दो कि बाबा चलो मेरे साथ, मेरा ये काम पड़ा है, इस काम को पूरा करवा दो। बाबा मेरा ये काम रुका है, इस काम को पूरा करवा दो। और देखो आप पूरे सच्चे दिल से बाबा पे विश्वास करके देखो, देखो आपका काम होता है कि नहीं, आपका काम जरूर बनेगा। बस आपको जरूरत है थोड़े समय देने की और बाबा पर विश्वास करने की। बस इतना सा आप काम कर लीजिए और देखिए आपके सारे रुके हुए काम बन जाएंगे, क्योंकि बाबा अपने भक्तों को कभी निराश नहीं करते हैं। दोस्तों कैसी लगी वीडियो हमें बताइएगा जरूर। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। साथ ही कमेंट में जय श्री श्याम, हारे के सहारे की जय जरूर लिख दीजिए। धन्यवाद। और किस किस को बागा अब तक मिल चुका है हमें बताइएगा जरूर। दोस्तों हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है। धन्यवाद।